दोस्तों नमस्कार। दिल्ली का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर निकलता है, यह बात कल भी कही जाती थी, यह बात आज भी कही जाती है। और हर कोई जान रहा है कि 2024 के लोकसभा चुनाव के वक्त भी उत्तर प्रदेश को जिसने पार लगा लिया, दिल्ली पर वही काबिज होगा। और शायद यह एक ऐसी लड़ाई है उत्तर प्रदेश को लेकर जिसमें bjp के पैर को हिला पाना उसकी अपनी मजबूत राजनीतिक जमीन से बहुत मुश्किल काम तमाम विपक्षी राजनीतिक दलों का है। तो क्या 2024 को लेकर congress के पास कोई ऐसा मंत्र आ गया है, या इंडिया के पास क्या वाकई कोई ऐसी चक्रव्यूह की रचना उसने कर ली है जिसमें एक झटके में उत्तर प्रदेश में मजबूती के साथ bjp के जो पांव अड़े हुए हैं उसे वह डिगा सकता है? क्योंकि 2014 के बाद के तमाम चुनाव को परखते चले जाइए, वह 2014 का लोकसभा चुनाव हो, 2019 का लोकसभा चुनाव हो, 2017 का विधानसभा चुनाव हो, या 2022 का विधानसभा चुनाव हो, या इस दौर में पंचायत चुनाव ही क्यों ना हुए हो, तमाम जगहों पे जब आप एक मोटी लकीर 50% वोट के इर्द गिर्द खींचना शुरू कीजिएगा तो एक झटके में 50% या उससे भी ज्यादा वोट bjp के हिस्से में जाते रहे हैं। लेकिन 2024 में क्या इस तस्वीर को बदलने की स्थिति में इंडिया आ सकता है? congress रणनीति बना सकती है? यह सवाल धीरे-धीरे इसलिए बड़ा हो चला है कि उत्तर प्रदेश की हकीकत वोटरों के तौर पर जिस दिशा में जाती है bjp उसके उलट खड़ी है। बावजूद इसके उसे 50% से ज्यादा वोट क्यों मिल जाते हैं? क्योंकि उत्तर प्रदेश के भीतर में 21% दलितों की तादाद है, 19% मुस्लिमों की तादाद है और तकरीबन 10% या उससे कुछ कम या कुछ ज्यादा यादवों की तादाद है। तो दलित, मुस्लिम, यादव 80 लोकसभा सीटों में से तमाम सीटों पर 40% की मौजूदगी उसकी कम से कम हर जगह रहती है। स्थिति यह है कि जहां 60% से ज्यादा दलित, यादव, मुस्लिम है, वह 10 लोकसभा की सीटें हैं। और इस परिप्रेक्ष्य में अब इसलिए यह बड़ा महत्वपूर्ण है क्योंकि अगर उत्तर प्रदेश के भीतर bjp 50% से ज्यादा वोट ले आती है तो फिर उसके पास कौन सा मंत्र है? अभी तक हिंदुत्व का जिक्र हो रहा था, राम मंदिर बनने को तैयार खड़ा है। तो क्या जनवरी के महीने में जब शुभारंभ होगा 21 जनवरी को और 24 तक लगातार उत्सव पूरे उत्तर प्रदेश में और अयोध्या के इर्द गिर्द चलते रहेंगे, उससे क्या वोट bjp के अनुकूल एक बार फिर हो जाएगा? क्या ऐसी स्थिति आ जाएगी? या दूसरी तरफ congress ने अब इसे ताड़ना शुरू कर दिया है और एनडीए एकजुट हो रही है, क्योंकि यह एक बड़ी महीन लकीर नहीं है, यह किसी को भी आंख से दिखाई देने वाली लकीर है कि अगर उत्तर प्रदेश के भीतर में हर सीट पर 40 परसेंट वोट बैंक दलित मुस्लिम यादव का है और 10 सीटें ऐसी है जहाँ पर 60 परसेंट से ज़्यादा वोट बैंक दलित मुस्लिम यादव का है। और बाकियों को भी अगर बांटिएगा तो सैंतीस सीट ऐसी है जहाँ पे 50 से 60 परसेंट वोटरों की मौजूदगी या उनका जुड़ाव दलित मुस्लिम यादव से है। तैंतीस सीट ऐसी है जो कि 40 परसेंट से 50 परसेंट के बीच रेंगती है। तो फिर यह कौन सी परिस्थिति अभी तक रही जहाँ पर हर कोई जानता है कि मुस्लिम bjp को वोट नहीं देगा, दलित मायावती के साथ खड़ा था, लेकिन इस दौर में वह भटक रहा है या उसके भीतर का कोई नेता bjp के काउंटर में खड़े हो पाने की स्थिति में आ नहीं रहा है और यादव का वोट खुले तौर पर अखिलेश यादव के साथ है। तो क्या यह माना जाए कि इस वक्त सिर्फ एक दलित वोट को साधने की जरूरत है? क्योंकि मायावती की भूमिका राजनीतिक तौर पर पिछले विधानसभा चुनाव के भीतर जिस तरीके से उभरी, उसने मैसेज बहुत साफ दे दिया कि वह bjp से टकराने को तैयार नहीं है। और उत्तर प्रदेश के भीतर की यह भूमिका मुस्लिमों के जरिए खुले तौर पर उभर गई कि हम जिसके साथ भी खड़े होंगे अब एक साथ एक मुश्त खड़े होंगे। इसीलिए विधानसभा चुनाव में समूचा मुस्लिम वोट समाजवादी पार्टी के हिस्से में चला गया। लेकिन जब वोट जाने के बावजूद भी अखिलेश मुख्यमंत्री बन नहीं पाए, बहुमत मिल नहीं पाया, तो अगला सवाल यह था कि लोकसभा में क्या ऐसी स्थिति आ सकती है कि समूचा वोट बैंक एक लिहाज से बिना मशक्कत के congress के साथ खड़ा है? और ऐसे में इंडिया में इंडिया की धारणा यानी गठबंधन की राजनीति के मद्देनजर अखिलेश यादव भी congress के साथ खड़े हैं। और यह सवाल दलितों का जो था और दलित वोट बैंक का जो है, इसको थोड़ा सा समझने के लिए एक वक्त के मुस्लिम वोट बैंक को भी समझ लीजिए, क्योंकि जब जब मायावती के साथ मुस्लिम समुदाय खड़ा हुआ, उत्तर प्रदेश में मायावती मुख्यमंत्री बन गई। जब जब अखिलेश यादव के साथ मुस्लिम वोट बैंक खड़ा हुआ, तब तब अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बन गए। लेकिन इस दौर की जरूरत इस देश के भीतर की राजनीति को साधने वाले जानते हैं कुछ और हो चली है। और एक तरफ bjp और मोदी सत्ता है तो दूसरी तरफ इंडिया है जिसमें तमाम राजनीतिक दलों का साथ है, लेकिन मायावती नहीं है। तो दलित वोट बैंक जो फ्लोट कर रहा है, क्या उसको साधने के लिए अब मल्लिकार्जुन खड़गे उत्तर प्रदेश से चुनाव लड़ेंगे? यह पहला सवाल है।
दूसरा सवाल है, मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ क्या बिहार से nitishkumar की एंट्री मिर्जापुर या फूलपुर को लेकर होने वाली है, जिसका अंदेशा लगातार यह सोचकर लगाया जा रहा है कि अगर नीतीश को बहुत ज्यादा तरजीह मिल जाए इंडिया के भीतर, जो अभी तक उन्हें मिल नहीं पा रही है, तो वह एक झटके में उत्तर प्रदेश में कदम रखेंगे। वो चाहे जनता दल यूनाइटेड के जरिए कदम हो, लेकिन पहचान इंडिया की होगी। तीसरा कदम, बनारस के भीतर चुनौती देने की परिस्थिति में क्या प्रियंका गांधी को उतारा जा सकता है? हालाँकि माना तो यही गया कि अजय राय प्रदेश अध्यक्ष बने, पत्रकारों ने सवाल किया और उस सवाल के जवाब उन्हें देने से कुछ सूझा नहीं तो उन्होंने जिक्र कर दिया, हां प्रियंका गांधी अगर बनारस में उतर जाए तो फिर जी जान लगा देंगे और उसके बाद नरेंद्र मोदी को वापस गुजरात जाना पड़ेगा। चौथा कदम Rahul Gandhi का है, यानी अमेठी से वह चुनाव लड़ेंगे। लड़ना तो पहले भी तय था, लेकिन इस बार जिक्र इसलिए जरूरी है क्योंकि भारत जोड़ो यात्रा का एक नया राउंड उत्तर प्रदेश के भीतर बड़े लंबे वक्त तक दिखाई देने वाला है और उसके दायरे में पश्चिमी उत्तर प्रदेश भी आएगा और पूर्वी उत्तर प्रदेश भी आएगा, यानी बड़ी लंबी कतार Rahul Gandhi ने उत्तर प्रदेश के भीतर तय करनी है। और सवाल यह भी है कि पिछली बार जब वो चुनाव हारे थे तो तकरीबन पचपन हजार वोटों से हारे थे। तो पहला सवाल, उत्तर प्रदेश में मजबूती के साथ खड़ी bjp को डिगाने के लिए क्या यह चौतरफा हमला है? और इन सब के बीच बड़ी भूमिका पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जयंत चौधरी की होगी, किसानों की होगी, वहां पर मुसलमानों की होगी, क्योंकि मुजफ्फरनगर दंगों के बाद जितनी भी लकीरें खिंचती चली गई उसने वोटों को बांटा और वो वोटों का ध्रुवीकरण bjp के हक में कर दिया। तो क्या ये बिल्कुल नई परिस्थिति है? इसकी शुरुआत आज कहां से की जाए? शुरुआत बनारस से करनी होगी। मां गंगा ने जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बतौर गुजरात के मुख्यमंत्री तब थे तब बुलाया था, और उसके बाद तमाम दौर में जो तस्वीर बनारस की उभरी उसमें आरती करते हुए या गंगा स्नान करते हुए या वहां पर पानी से कहीं ना कहीं अर्घ देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तस्वीर बार-बार उभरती है। लेकिन राजनीति का खेल बड़ा निराला है, आस्था के आसरे चलता है तो फिर जातीय समीकरण की हवा भी कभी चल पड़ती है और कभी-कभी विचारधारा भी मायने रखती है। और बनारस की अपनी पहचान इन सब को एक साथ लेकर चलने की रही है। आस्था का सवाल हो तो साथ खड़ा है, जातीय समीकरण का सवाल हो तो साथ खड़ा है, विचारधारा का जिक्र हो तो फिर आंदोलन की शुरुआत भी वहां से देखी जा सकती है। तो सवाल है, क्या वाकई इस चौतरफे तौर तरीके में प्रियंका गांधी अगर बनारस के भीतर आकर खड़ी हो जाती हैं तो क्या उनके अनुकूल स्थितियां बन जाएगी? बनारस का अपना इतिहास बहुत अनुकूल congress का रहा नहीं है। congress इससे पहले वहां जब भी जीती, अगर आप इसको परखना शुरू करें तो आप ध्यान दीजिए तो congress के हाथ में जीत बहुत कम वक्त लगी है। यानी 1967 में भी सीपीएम जीती थी, 77 में 10 बरस के बाद वहां पर जनता पार्टी यानी उस दौर में भारतीय लोकदल उसके कैंडिडेट को जीत मिली थी। फिर 10 बरस के बाद वहां पर अनिल शास्त्री जीते थे जनता दल की टिकट से। 91 में वहां bjp, 96 में bjp, 98 में bjp, 99 में bjp, 2009 में bjp, 2014 में bjp, 2019 में bjp. इस bjp की रेखा को क्या congress मिटा सकती है, जब इस बात की जानकारी हर किसी को है कि 40 से 50 परसेंट वोट बैंक मुस्लिम, यादव और दलितों में सिमटा हुआ है। बावजूद इसके कभी छप्पन परसेंट, कभी तिरसठ परसेंट नरेंद्र मोदी को वहां पर वोट मिल गए, तो क्या इसे डिगाया जा सकता है? दरअसल यह दो तरफा लड़ाई है। एक लड़ाई विचारधारा की है, जो भारत जोड़ो यात्रा बनाम इस दौर में नफरत और घृणा की राजनीति के समानांतर खड़ी है। दूसरी राजनीति हिंदुत्व और कहीं ना कहीं इस देश के भीतर में सामाजिक और पेट से जुड़े सवालों से जुड़ी है, जहां पर bjp के लिए मुश्किल है। लेकिन एक तीसरी परिस्थिति भी नए तरीके से योगी काल में पैदा हुई है। योगी का बिल्कुल एक अपना मॉडल है, एक ऐसा मॉडल जिसमें वो जब चाहे तब 80-20 का खेल शुरू कर देते हैं और उस खेल के आसरे कहीं ना कहीं निशाने पर रूल ऑफ लॉ आ ही जाता है। एक अपनी न्यायिक व्यवस्था है, एक अपना नया सोच है और इस सोच के आसरे आरएसएस भी उनके पीछे आकर खड़ा हो जाता है और इसीलिए बीच-बीच में मोदी और योगी टकराते हुए भी दिखाई देते हैं और बहस मुबाहिस में इस बात की भी चर्चा होती है कि मोदी नहीं तो योगी मॉडल सही। लेकिन सवाल उत्तर प्रदेश की सियासी जमीन पर खड़ी bjp का इसलिए है क्योंकि बनारस एक ऐसी नब्ज है इस दौर में जहां पर प्रधानमंत्री मोदी के पांव अगर डगमगाते हैं तो एक झटके में हर वो मॉडल जो bjp के साथ जुड़ा है, योगी के साथ जुड़ा है, वो डगमगाने लगेगा। यहां पर सवाल पहला उस सोशल इंजीनियरिंग का है जिसमें इंडिया आगे खड़ा है और खुले तौर पर यहां पर एक बात का जिक्र होना चाहिए, लगभग 20% वोट इस पूरे देश के भीतर मुस्लिमों को एक लिहाज से फ्री ऑफ कॉस्ट congress के हक में जा रहे हैं। अब सवाल छत्रपों के भीतर का था तो अखिलेश यादव के सामने भी congress के साथ मिलकर चुनाव लड़ना इससे बेहतरीन विकल्प कुछ हो नहीं सकता है। मायावती की खामोशी और मायावती की खामोशी के साथ bjp का अपने अनुकूल मायावती को बताना, इन दो परिस्थिति के भीतर क्या इस देश के भीतर कोई ऐसा दलित लीडर है जो उत्तर प्रदेश में दलितों को साध ले? यह भी एक सवाल है। और ऐसे में मल्लिकार्जुन खड़गे की एंट्री उत्तर प्रदेश के भीतर क्या बिल्कुल नए तरीके से दलित वोट बैंक को साधने की स्थिति में congress और इंडिया को खड़ा कर सकती है? यह सवाल भी है। और मौजूदा वक्त में एक दलित वोट बैंक के भीतर नेताओं की जो एक वैक्यूम की स्थिति है उसको भरने वाली परिस्थिति भी है। क्योंकि जब हम इस बात का जिक्र कर रहे हैं तो यह भी समझना होगा कि बनारस के भीतर पैंसठ परसेंट शहरी इलाका है, पैंतीस परसेंट ग्रामीण इलाका है। जो पैंसठ परसेंट शहरी इलाका है वहां पर पहली बार सवाल अगर इस दौर में bjp की नीतियों को लेकर है तो ग्रामीण इलाकों में महंगाई और बेरोजगारी को लेकर है। ये मुद्दे किसी राजनीतिक दल से नहीं जुड़े हैं बल्कि केंद्र की सत्ता से आकर जुड़ चुके हैं। और केंद्र की सत्ता की नुमाइंदगी करने वाले प्रधानमंत्री मोदी बनारस से चुनाव लड़ते हैं। और यहीं पर सवाल है कि अगर प्रियंका की मौजूदगी बनारस के भीतर होती है तो एक क्षण के लिए विधानसभा चुनाव में जब priyankagandhi लगातार उत्तर प्रदेश को नाप रही थी, उस दौर में जो लड़कियों को लेकर नारे दे रही थी और जिस तरीके से उनकी सक्रियता थी उससे कोई राजनीतिक लाभ congress को नहीं हुआ, लेकिन congress का पूरा कैडर प्रियंका के मैदान में उतरने के साथ ही सक्रिय हो गया और यह एक बहुत बड़ी जीत congress के भीतर थी जो हलचल मची हुई थी। अब अजय राय को प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है। सब जानते हैं कि अजय राय किस तरीके से बड़बोलेपन के भी शिकार होते हैं और जहां चाहे वहां भिड़ भी जाते हैं। ये दोनों परिस्थितियां उनके साथ चलती है। लेकिन इसके बाद असल सवाल जो है इस दौर में वह nitishkumar के साथ का जुड़ा है। थोड़ी देर के लिए आप Rahul Gandhi की परिस्थिति को बोलिए, उस नेटवर्किंग को और उस चक्रव्यूह या उस फार्मूले को समझने से पहले nitishkumar की एंट्री, nitishkumar की एंट्री दो ही जगह हो सकती है, या तो वो मिर्जापुर आए या फूलपुर आए। दोनों जगहों पर congress की जीत कोई मायने नहीं रखती है। इससे पहले मिर्जापुर में आने का मतलब है अनुप्रिया पटेल यानी अपना दल के सीधे चुनौती देना। bjp यहां जीत नहीं सकती है और उत्तर प्रदेश में लगभग कुर्मी वोट चार परसेंट के लगभग है और इस इलाके में खासा है। इसीलिए अनुप्रिया पटेल यहां पर तिरपन परसेंट वोट तक पिछली बार लेकर आ गई, उससे पहले तैंतालीस परसेंट वोट लेकर आई थी। इससे पहले वहां पर समाजवादी जीता करती थी। याद कीजिए तो मिर्जापुर में तो एक वक्त फूलन देवी भी जीती, हालांकि एक बार हारी लेकिन दो बार वह जीती भी थी समाजवादी पार्टी के टिकट से। अगर एंट्री nitishkumar की होती है तो ये कहीं ना कहीं उस इंडिया के भीतर एक मजबूत स्तंभ के तौर पर होगी, जहां अखिलेश यादव को भी ये लगेगा कि सवाल congress भर का नहीं है, सवाल ये दरअसल nitishkumar का भी है, यानी इंडिया का भी है, और बिहार के साथ उत्तर प्रदेश की हमजोली करने का वक्त भी आ गया है कि दोनों तरफ से सियासत को कैसे साधा जाए, क्योंकि वहां तेजस्वी यादव भी खड़े हैं और यहां अखिलेश यादव की मौजूदगी है। तो क्या nitishkumar की मौजूदगी उत्तर प्रदेश के भीतर अगर मिर्जापुर से होती है और अगर फूलपुर से होती है तो फूलपुर के भीतर bjp 2014 में याद कीजिए केशव प्रसाद मौर्य जीते थे और 2019 में लगभग 55% के साथ उन्हीं के कैंडिडेट जीते थे। लेकिन उससे पहले congress यहां नहीं जीती। congress जीती भी है अगर फूलपुर में तो याद कीजिए नेहरू का वक्त 57, 62, उसके बाद विजय लक्ष्मी पंडित जीती थी 67 में, उसके बाद 1971 में जीते थे विश्वनाथ प्रताप सिंह और फिर वहां पर उन्नीस सौ चौरासी में एक जीत मिली थी। यह ऐसी दो सीटें हैं जहां पर इंडिया की मौजूदगी माइनस congress के तौर पर बाखूबी दिखाई देती है और एक नए तरीके की फार्मूले की रचना यहां पर करती है। तो एक तरफ priyankagandhi का बनारस में उतरना, दूसरी तरफ nitishkumar का बिहार से चलकर आना, मिर्जापुर या फूलपुर की दिशा में आना, तीसरी तरफ mallikarjunkharge का दलित नेता के तौर पर, और वह भी congress जिसे अपना वोट बैंक मांगती रही। जब तक कांशीराम नहीं थे यह माना जाता था कि दलित congress के साथ खड़ा है, लेकिन उन्होंने आंदोलन की प्रक्रिया में जिस तरीके के अपने तरीके से प्रयोग किए उसने एक झटके में बीएसपी को खड़ा कर दिया और मायावती उसके बाद चलती चली गई। लेकिन 2014 के बाद मायावती में राजनीतिक ब्रेक जो लगी उसकी वजह कई हो सकती है, लेकिन उसके समानांतर में अगर देखिए तो इस दौर में दलित अपने नेता को तलाश रहा है। उसकी भी माली स्थिति, उसकी भी सामाजिक परिस्थिति और उसके जिंदगी जीने की जद्दोजहद किसी से छुपी हुई नहीं है। bjp के हक में वो कैसे खड़ा होगा, किस रूप में खड़ा होगा? हालांकि 2014 में जाटव माइनस दलित का जिक्र बाकायदा नरेंद्र मोदी कर रहे थे, यादव माइनस ओबीसी का जिक्र बाकायदा नरेंद्र मोदी कर रहे थे। तो bjp की बनी हुई रणनीति के साथ ही समानांतर में अब इंडिया के सामने दो रणनीति बहुत साफ है। पहली रणनीति, चौतरफा हमला कीजिए, यानी चार नेताओं के नाम जो हमने लिए उनकी मौजूदगी उत्तर प्रदेश में होनी चाहिए। दूसरी परिस्थिति है कि अगर यादव मुस्लिम दलित का इतना बड़ा वोट बैंक है तो ये असरकारक कैसे होगा, इसको कहीं सुलगाने की जरूरत है, इसको कहीं आगे बढ़ाने की जरूरत है। और यही वो सोच है जहां पर मोदी को चुनौती दी जा सकती है, यही वो सोच है जहां पर योगी मॉडल धधा कर गिर सकता है, यही वो सोच है जहां पर मायावती की खामोशी भी राजनीतिक तरीके से इंडिया को लाभ पहुंचा दे। और यही वो सोच है जहां पर बिहार यूपी के गठबंधन का मैसेज हिंदी पट्टी के एक बड़े नेता का उभार जो लगातार वो खोज रहा है, वह कहीं नीतीश के जरिए पहचान पाले। और इस सोच में जो भी राजनीतिक प्रयोग bjp के जरिए वो बुलडोजर के हों, एटी ट्वेंटी का हो, या फिर अलग-अलग तरीके से जाटव और यादवों को अलग करके सियासत साधने की सोच हो। लेकिन जैसे ही आप अमेठी लौटते हैं तो एक क्षण के लिए आपको यह लग सकता है कि 2019 का परिणाम वाकई एक अलग परिणाम था, जिसमें स्मृति ईरानी चुनाव जीत गई, क्योंकि स्मृति ईरानी को 4,68,000 वोट मिले थे और स्मृति ईरानी को उससे पहले चुनाव में सिर्फ 3 लाख वोट मिले थे, जबकि Rahul Gandhi को 4,13,000 वोट मिले थे, यानी 55,000 कम। और उसके पिछले चुनाव में जब वो जीते थे उस वक्त भी उनको 4,08,000 वोट मिले थे। तो Rahul Gandhi के अपने वोट वैसे ही रहे, बढ़े नहीं, बढ़े बहुत तेजी के साथ स्मृति ईरानी के साथ। लेकिन इस दौर में स्मृति ईरानी ने जो वहां पर पत्रकारों से पंगा लिया, वहां के जिन सवालों पर खामोश रही, और इस दौर में जो उनकी अपनी पहचान सिलेंडर को लेकर हो या पेट्रोल डीजल को लेकर हो या कीमतों को लेकर हो, वो तमाम चीज धराशायी होती दिखाई दी। और खुद ब खुद अगर अमेठी के भीतर की परिस्थिति को परखिएगा तो Rahul Gandhi के दौर में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो अमेठी को गांधी परिवार के साथ जोड़ती है। उसको भुला पाना इसलिए मुश्किल है क्योंकि वो अमेठी कॉन्स्टिट्यूएंसी के भीतर मौजूद है। यानी रेल नीर प्लांट लगा हुआ है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बनी हुई है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स का ऑफिस है, स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड है। और गांधी परिवार के नाम पर देखिएगा तो Rajiv Gandhi petroleum India limited है, राजीव नेशनल एविएशन इंस्टीट्यूट है, राजीव गांधी आई केयर सेंटर है, संजय गांधी मेमोरियल हॉस्पिटल है, इंदिरा गांधी गल्फ फर्टिलाइजर है, GUIF fertiliser है। सवाल यह है कि इस दौर में अमेठी अपने आप को तलाश रहा है। सवाल यह है इस दौर में क्या bjp के अनुकूल उत्तर प्रदेश 9 बरस में हो चुका है? सवाल यह है कि गुजरात से आकर हिंदी पट्टी में, वह भी बनारस में नरेंद्र मोदी की मौजूदगी अगर होती है तो क्या वो इतनी मजबूती के साथ खड़े हैं जहां डिगा पाना नामुमकिन है? जैसे ही आप इसको छोड़कर इंडिया की दिशा में आते हैं और इंडिया के इन दो प्रयोगों के इर्द गिर्द समझना शुरू करते हैं तो उत्तर प्रदेश की एक हकीकत यह है कि ग्रामीण उत्तर प्रदेश में 78% लोग रहते हैं, शहर में सिर्फ 22% लोग रहते हैं। और मौजूदा वक्त में उत्तर प्रदेश के भीतर वो किसान सम्मान निधि का मसला हो, वो मनरेगा का सवाल हो, वह वहां पर छिटपुट इलाज का जिक्र हो, वहां पर स्कूलों का जिक्र हो, वहां पर रोजगार का जिक्र हो, इन सारी परिस्थितियों से पूरा का पूरा ग्रामीण उत्तर प्रदेश कई तरीके से जूझ रहा है।
और उनके भीतर यह सवाल अब बड़ा हो रहा है कि जिस दौर में उनके अपने नेताओं की मौजूदगी उनके बीच मुश्किल हालात में नहीं रही, तो अब क्या करना है। और खास तौर से तब जब नरेंद्र मोदी बनारस की पहचान लिए हुए खुद को ओबीसी बताते हुए उत्तर प्रदेश की सियासत से अपने आप को जोड़ते हैं और योगी बुलडोजर और 80-20 के खेल के जरिए अपनी पहचान उत्तर प्रदेश से लिए हुए राष्ट्रीय राजनीति में प्रवेश की दिशा पर खड़े हुए हैं, ये वो दिखलाना चाहते हैं। तो उत्तर प्रदेश खुद कहां पर है, इस सवाल को कैसे उठाया जाए, इसके लिए जो भारत जोड़ो यात्रा का एक स्वरूप उत्तर प्रदेश के लिए congress बना रही है, वह खुले तौर पर इस दिशा में है कि जहां पर किसान मजदूर एक साथ आकर खड़ा हो, जहां पर दलित और मुस्लिम एक साथ आकर खड़े हों, जहां पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लेकर पूर्वी उत्तर प्रदेश के भीतर में आप अलग-अलग प्रांतों में स्थितियों को बांटने की दिशा में ना आए। और जो दलित, मुस्लिम और यादव का सवाल है, इस समीकरण को मजबूती के साथ हर कोई पकड़ना सीख ले। तो क्या ये राजनीति अमल में आने वाली है? और अगर ये अमल में आएगी तो फिर यकीन जानिए जो भी मॉडल आपको दिखाई देता है वो भरभरा कर गिर जाएगा। और इसका दूसरा सच यह भी है कि अगर 2024 में यह राजनीतिक बिसात अगर सफल हो जाती है, जिसको लेकर congress और इंडिया उत्तर प्रदेश को अपने अनुकूल करना चाह रहा है, तो फिर भारत की राजनीति में एक ऐसा परिवर्तन आएगा जिसकी अगुवाई उत्तर प्रदेश बिल्कुल नए तरीके से करने की दिशा में आगे बढ़ेगा। और अगर यह असफल होता है तो फिर यकीन जानिए कि इस देश में छत्रपों की राजनीति खत्म होने की मुनादी होगी यह 2024 के चुनाव को लेकर। और शायद इसीलिए उत्तर प्रदेश उस नब्ज पर आकर टिक गया है जहां पे समूचे राजनीतिक प्रयोग उत्तर प्रदेश के भीतर में congress को करने हैं और इंडिया को करने हैं। यही बिसात एक अंतिम स्वरूप के साथ बंबई के भीतर चिंतन के साथ होना है। इंतजार दोनों को करना होगा, congress को भी और इंडिया को भी। और शायद उससे भी बड़ा इंतजार bjp भी अपने तौर पर कर रही है, क्योंकि उसके भरोसे अब अयोध्या राम मंदिर ही है जो जनवरी में पूजन के बाद वो पूरे राज्य में आंदोलन की दिशा में अयोध्या से जोड़ने की प्रक्रिया में आकर खड़ा होना चाहती है। तो एक तरफ आस्था और धर्म की राजनीति, दूसरी तरफ जातीय और समुदाय के समीकरण की परिस्थिति, इन दोनों के बीच उत्तर प्रदेश खड़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।